इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यानि की नियूरोपेथिक दर्द के कारण होने वाले दर्द से राहत देने के लिए किया जाता है इसका उपयोग कुछ प्रकार के दोरे के इलाज के लिए भी किया जाता है यानि की फिट बैठता है अन्य दवाओं के साथ सयोजन में बागा सो कैपसूल मिर्गी रोधी दवाओं के समूह से संबंधित है आप इसे भोजन के साथ या बिना ले सकते हैं लेकिन सबसे अधिक लाब पाने के लिए इस दवा को हर दिन एक ही समय पर लेना महत्व पूर्ण है उपचार की सटीक खुराक और अवधी आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप इस पर कैसे प्रतिक्रिया देते हैं आपका डॉक्टर शायद इस दवा को कम खुराक पर शुरू करेगा और इसे धीरे धीरे बढ़ाएगा दवा को ठीक से काम करने में कुछ सप्ताह लग सकते हैं अपने डॉक्टर के निर्देशों का पालन करें और इसे तब तक नियमित रूप से लेते रहें जब तक कि आपका डॉक्टर आपको इसे रोकने की सलाह न दे कोई भी खुराक लेना न भूलें, नहीं तो आपकी हालत और खराब हो सकती है बागा सो कैपसूल लेने वाले अधिकांश लोगों को किसी भी तरह के दुशप्रभाव का अनुभव नहीं होता है सबसे आम लोगों को नींद आना, चक्कर आना या थकान, यानि की थकान, महसूस हो रही है ये आम तोर पर हलके होते हैं और अपने आप चले जाते हैं क्योंकि आपके शरीर को दवा की आदत हो जाती है अधिकांच दुशप्रभाव गंभीर नहीं होते हैं और उन्हें चिकित्सक की अध्यान देने की आवशकता नहीं होती है अपने चिकित्सक से बात करें यदि कोई भी दुशप्रभाव बना रहता है या आपको चिंता होती है आपको इस दवा के साथ शराब पीने से बचना चाहिए क्यूंकि इससे अत्यधिक नींद और चक्कर आ सकते हैं अपने चिकित्सक को तुरंत बताएं यदि आप किसी भी असामान्य मनोदशा में परिवर्तन जैसे चिंता, आंदोलन, अवसाद या खुद को नुकसान पहुँचाने के बारे में विचार करते हैं बागा सो कैपसूल लेने से पहले, आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए कि क्या आपको किड्नी से संबंधित कोई समस्या है या यदि आप 65 वर्ष से अधिक उम्र के हैं ऐसे लोगों के लिए आपका डॉक्टर दूसरी खुराक लेख सकता है जो महिलाइक गर्भवती हैं, स्तनपान करा रही हैं या गर्भवती होने की योजना बना रही हैं उन्हें भी इस दवा का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद